हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पर फिर से। आज हम लोग बनाएँगे सीमेंट का ब्लॉक और कैसे इसको बनाया जा सकता है। मैं आपको तीन तरीका बता दूँगा कि कैसे आप बना सकते हैं। सबसे पहले हम, सबसे पहले जो तरीका हम लोग यूज़ करेंगे उसको एम ट्वेंटी बोलते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग को मोल्ड चाहिए होता है, ठीक है। ऐसा जो मोल्ड होता है वो आपको मार्केट में मिल जाएगा या ऑनलाइन भी बाई कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन ख़रीदना है तो ख़रीद सकते हैं, कॉस्टली पड़ेगा, मार्केट से लेंगे तो अच्छा मिल जाएगा। ये इस डिज़ाइन का मोल्ड मिलता है आपको, जो डिज़ाइन का आपको ब्लॉक चाहिए उस डिज़ाइन का लाइए। सिलिकॉन, रबर और प्लास्टिक का मिलता है, तो प्लास्टिक का मोल्ड आप मत लीजिएगा, रबर हो या सिलिकॉन हो दोनों में से एक ले लीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक बाल्टी सीमेंट लेंगे, ठीक है। तो हम लोग ये एम ट्वेंटी का मिक्सचर बनाएँगे, ठीक है। एम ट्वेंटी का मिक्सचर में क्या होता है, एक बैग सीमेंट, दो बैग आपका सैंड गिरता है और चार बैग आपका ग्रेवल्स गिरता है, यानी स्टोन गिरता है। तो हम लोग एक बैग बाल्टी हम लोग सीमेंट गिराए हैं और दो बाल्टी हम लोग सैंड गिराए हैं, ठीक है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, ये देखिए आप स्टोन गिरा रहा हूँ मैं, इसका चार बाल्टी गिराएँगे हम लोग, चार बकेट, ठीक है। तो हम लोग चार बकेट गिरा देते हैं। तो ये हो गया हम लोग का तीन और ये हो गया लास्ट चार। तो अभी क्या करेंगे हम लोग, इस मिक्सचर को हम लोग मिक्स करेंगे, ठीक है। पूरी अच्छी तरह से आप लोग मिक्स कर लीजिएगा। मैं थोड़ा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर लूँगा। ये ऐसे तरीके से अच्छी तरह से नीचे ऊपर करके आपको सीमेंट को पूरा, सीमेंट और ये सबको पूरा मिक्स करना है, ऐसे मिक्स करना है देखिए। उसके बाद में एक गड्ढा कर लेना और गड्ढा करने के बाद में आप लोग उस गड्ढे के अंदर में पानी दे के इस मिक्सचर को बना लीजिएगा, ठीक है। तो ऐसे बनाते हैं, इस प्रोसेस को आप लोग फॉलो करना है, ठीक है। ये हो गया हम लोग का पहला प्रोसेस है, ठीक है। इसको पूरा मिक्स कर लीजिएगा। तो हम लोग का मिक्सचर तैयार है। तो अभी सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ऑयल यूज़ करेंगे। आप किसी भी किस्म का ऑयल ले लीजिएगा, ठीक है। घर का सरसों का तेल भी चल जाएगा। तो पहले हम लोग ऑयलिंग कर लेंगे ये मोल्ड को कपड़े की मदद से। तो इससे क्या होता है कि हम लोग का जो मोल्ड है वो बहुत लास्टिंग करता है और आसानी से जो सीमेंट का ब्लॉक है वो छूट जाता है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग ऑयल यूज़ करते हैं। आप चाहे तो केरोसिन भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जो आपके घर में रहे उससे आप यूज़ कर लीजिएगा और ठीक से डाल दीजिएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसे सीमेंट थोड़ा लेंगे और पानी उसमें डाल देंगे तो सीमेंट का एक घोल बना लेंगे, ठीक है। सीमेंट थोड़ा डालना है और उसमें पानी डाल के एक मिक्स कर लेना। उसके बाद में ऐसे सीमेंट का घोल बन जाएगा। तो उस घोल को पहले देना है। तो इससे क्या होता है, जो फिनिशिंग आउटपुट आता है वो बहुत सुंदर आता है, ठीक है।
तो आप लोग एक जब सेट करेंगे तो कार्डबोर्ड के आप सेट कर लीजिएगा, उसके बाद में आप लोग मसाला डाल दीजिएगा इसमें, ठीक है। तो मसाला मैं डाल दिया हूँ, आराम से डालिएगा, कोई टेंशन नहीं है। जब मसाला पूरा डालना हो गया तो आपको क्या करना है, इसको वाइब्रेट करना है ऊपर नीचे और साइड एंगल में, ठीक है। तो इससे क्या होता है, कहीं पे गैपिंग नहीं रहेगा और साइड से हिलाइएगा, ऊपर नीचे हिलाइएगा तो गैपिंग कुछ होगा तो वो भर जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आपको एक प्लेनर लेना है, प्लेनर से आपको ऊपर का जो एक्सेस है वो हटा देना है, ठीक है। तो इसी तरीके से पूरा फिनिशिंग लुक आ जाएगा। तो हम लोग इसको सूखने के लिए दे देते हैं, ये तीन दिन लगेगा सूखने के लिए, ठीक है। तीन दिन का धूप में ये सूख जाएगा। तो हम लोग तीन दिन के बाद में हम लोग इसको खोलते हैं, ठीक है। ये हो गया हम लोग का पहला ब्लॉक। तो इसको खोलते हैं तो देखिए आराम से खुल जाता है। तो ये जो ब्लॉक हम लोगों ने बनाया है, ये बेसिकली हम लोगों ने हैवी ब्लॉक बनाया है, ये बहुत कॉस्टली गिरेगा आपको, ठीक है। तो ये अगर आपके एरिया में जहाँ पे आपको इसको डालना है, उधर में अगर ट्रक गाड़ी उसको डालना है, तब ये ऐसा टाइप ब्लॉक आप बनाइएगा, ठीक है। नहीं तो मत बनाइएगा कि ये थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, ठीक है। अभी थोड़ा हम लोग क्या करेंगे, चीप बनाएंगे, चीप प्राइस वाला ब्लॉक बनाएंगे। उसके लिए आपको क्या चाहिए, कम खर्चा में हो जाएगा आपको, ठीक है। तो ये होता है प्रोसेस, ठीक है। आपको एक बाल्टी सीमेंट लेना है और पाँच बकेट आपको सैंड लेना होगा, ठीक है। हम इसको मोटर वन इस टू फाइव बोलते हैं, ठीक है। इसको मोटर बोला जाता है। पहले जो बनाया था हम लोगों ने एम ट्वेंटी का बनाया था, ये मोटर वन इस टू फाइव है, ठीक है। इसमें हम लोग स्टोन ऐड नहीं करेंगे। तो इसमें क्या होता है, एक बाल्टी सीमेंट और पाँच बाल्टी आपका सैंड गिरेगा, ठीक है। उसके बाद में हम लोग इसको मिक्स कर देंगे, तो ये कम प्राइस में आ जाएगा। और प्रोसीजर जो है वो पहले की तरह है, सेम प्रोसीजर आप फॉलो कीजिएगा। और हम लोग क्या करेंगे अभी, ये देखिए, इसको बोलते हैं जला हुआ, जला वाला वायर, ठीक है। इससे हम लोग जो रॉड होता है उसको बांधते हैं, ठीक है। तो ये मार्केट से आपको चीप प्राइसेस में मिल जाएगा। इसको ऐसे काट लीजिएगा, काट के क्या करना है आपको इसके अंदर में डालना है। तो सबसे पहले वही प्रोसीजर हम लोग फॉलो करेंगे, इसको हाफ फिल कर लेंगे पहले, ठीक है। मसाला से हाफ फिल कर लेंगे। तो हाफ फिल करने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, ये जो जला वाला वायर है वो हम लोग डाल देंगे, ठीक। तो जला वाला वायर आपको पूरी अच्छी तरीके से आपको बैठाना है, कहाँ कहाँ से पूरा उसका वो है वो ग्रेप करके रखेगा, ठीक है, और स्ट्रेंथ देगा यानी, ठीक है। तो उसी हिसाब से आपको बैठा देना है। बैठाने के बाद में आपको क्या करना है, इसको फिल कर लेना है और धूप में सुखा देना है, ठीक है। ये हो गया दूसरा प्रोसेस हम लोगों का। ये चीप होगा, बहुत आसानी से आपका पैसा भी बच जाएगा, ठीक है।
तो हम लोगों ने वही उसी के तरीके से आपको हिलाना है और सेम प्रोसीजर पहले वाले की तरह आपको करना है, मेंटेन करना है। जस्ट आपको जला वाला वायर ऐड करना था, ठीक है, और फिनिश करके आपका ये काम ख़त्म। अभी हम लोग जो बात करेंगे वो तीसरा वाला प्रोसीजर है, ठीक है। उसके लिए वही सेम प्रोसीजर आपको फॉलो करना है। आपको पहले की तरह प्रोसीजर फॉलो करना है और क्या होगा, बीच तक आपको फिल करना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, इसे स्टोन ऐड कर देना है, ठीक है। आपके यहाँ उधर में आपके जला वाला तार नहीं है तो आप लोग स्टोन भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे बीच में आपको स्टोन ऐड कर देना है ऐसी तरीके से। तो वो क्या करेगा, वो कंक्रीट को बाइंड करके रखेगा, हिलने नहीं देगा, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का लास्ट प्रोसीजर, ठीक है। ये कॉस्ट कम गिरता है और अगर वैसा टाइप आप नॉर्मली बनाओगे तो टूटने का तरीका खतरा होता है, ठीक।
तो हम लोग इसको अभी सूखने के लिए रख देते हैं। दोनों का सूखने का जो एम ट्वेंटी हम लोगों ने पहले बनाया था, पहले वाला एम ट्वेंटी और ये motor one is to five, इसका डिफरेंट सूखने का कैटेगरी है। वो तीन दिन में अगर सूखे तो मोटर वाला आपका वन इस टू फाइव वाला छः दिन में सूखेगा। याद रखना ये वाला जो हम लोगों ने नेक्स्ट बनाया ये छः दिन में सूखेगा, नहीं तो आपका टूटने का खतरा है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you, चलते हैं।